हाई फ्रेंड्स वेल्कम टू निटिंग ट्विटर के आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये हैनी कॉंप डिजाइन है ये अलग तरीक से बनाए गया है ये और बल्कुल सिंपल है देखेंगे इसमें सिर्फ एक सलाई में आपको डिजाइन बनेगा और बाकी की सारी सलाई इसमें साधी बनेंगे उल्टी सीधे में बनाई होईगी इसकी कि ये फ़िए तरफ से और सीधि तरफ से इसको आप किशी भी स्वैतर में डाल सकते हैं कारडिघन में बहुत अच्छा लगेंगा ये बच्चों कि कारडिघन में आप इसको बना सकते हैं से 10 पंदों में मैंने key डिजाइन बनाया है दो फंदे ये हैं और आट फंदे हमारे ये बीच के हैं देखिए ये मैंने डाले हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, पारा, तेरा 26 फंदे हैं हमारे ये, दस-दस फंदो के दो डिजाइन आएंगे इसमें प्लस टू करने हैं हमें और चार फंदे मैंने दो फंदे इधर और दो फंदे इधर रखने के लिए साधे लिए हैं इस डिजाइन को हम उल्टी तरफ से शुरू करेंगे ये हमारी उल्टी से राइट साइड, ये हमारी रॉंग साइड है और यह हमारी राइट साइड है हम इस तरफ से शुरू करेंगे इस हमें चार सलाई इसकी बिल्कुछ सीधे-सीधे की बुलनी है यह देखिए कि पूरी सलाई हमें इसी तरह से सीधी-सीधी बुल लेनी है यह पहली सलाई हो गई अब हम दूसरी सलाई शुरू करेंगे यह भी हमें सीधी-सीधे-सीधी बुलनी है यह दूसरी सलाई है, तीसरी और चौती सलाई भी हमें इसी तरह सीधी-सीधी बुननी है यह देखिए, चार सलाई हमने सीधे-सीधे बुनते हुए, पूरी कर लिया है, यह दो लाइन हमारी बन गई, एक लाइन यह है, एक लाइन है, और उल्टी तरफ से भी आप देखेंगे इसमें, एक यह लाइन, एक यह लाइन, दो दो लाइन, दोनों साइड से बन गई यह, यह हमारी राइट साइड है, सीधी साइड है, और यह उल्टी साइड है, अब हमें पांच सलाई इसमें और बनानी है, और वो हम बनाएंगे, अब हम इसमें सीधी नहीं बनाएंगे, सीधी तरफ से सीधी सलाई बनाएंगे, उल्टी तरफ से उल्टी सलाई बनाएंगे, य यह पूरी सलाई हमारी उल्टी हो गए चार सलाई हमने सीधे सीधे की बनाई पाचवी सलाई हमने उल्टी उल्टी बना ली अब हमारी यह चटी सलाई है इसको हम सीधी बनाएंगे इसी तरह से जब हम उल्टी तरफ आएंगे तो फिर उल्टी सलाई बनाएंगे चार सलाई यह हो जाएंगे हमारी पांच यह पूरी नौ सलाई होंगी हमारी हीं सब्सक्राज करने के बाद हम यह डिजाइन बनाएंगे यह दिखें यह अब हमारी पांच भी ett trapped की बनाएंगे अब हमारी नौ सलाई हो गए अब हम ये करेंगे दसवी सलाई यहां दे किते ने संबुन एक फंद देकेंगे यहश्निक वाला फंद अपिनатив में विच्टिती सिध már यहां दो इस तरह से और ये फंदे हम इस सलाई में ले लेंगे और जो ये तीसरा फंदा हमारी बुनाई का है ये तीन फंदे हम लेंगे और तीन फंदे का एक फंदा करेंगे फिर हम अगले फंदे की सीध लेंगे ये वाली और ये वाले दो फंदे उठाएंगे और ये इस सलाई में लेंगे और फिर पीछे का एक फंदा लेंगे और ये तीन फंदों का एक फंदा कर देंगे उसके बाद हम आठ फंदे सीधे बुनेंगे आठ फंदे हमने सीधे बुन लिये और यहां से हम ये फिर सीध देखेंगे ये वाले फंदे की और यहां से ये हम दो फंदे उठाएंगे तीसरा फंदा साथ में लेते हुए तीन फंदों का एक फंदा करेंगे फिर अगले फंदे की सीध देखेंगे ये वाले दो फंदे उठाएंगे और फिर तीन फंदों का यह एक फंदा कर देंगे इसी तरह से यह दिखिए यह डिजाइन बनता जाएगा फिर से आट फंदे सीधे बुनेंगे यह यह पंदे हो गए और हम फिर वही करेंगे इस फंदे की सीधे देखेंगे नीचे से फंदे उठाएंगे बस यह एक सलाई में हमारी डिजाइन बनता है बाकि सारी सलाई यह हमें इसको सीधी बुननी है सीधे उल्टे में बुनाई करनी है यह लास्ट के दो फंदे हम ऐसे ही बुन देंगे यह हमाई दस सलाई पूरी हो गई अभी यह डिजाइन नहीं दिखेगा एक बार और हम इसको इसी तरह से उठा के बुनेंगे तब हमारा यह डिजाइन दिखना शुरू होगा इस तरह से अब हमें वह रिपीट करना है जो यह हमने सबसे शुरू में किया चार सलाई हमें सीधी सीधी बुननी है दोनों तरफ से और उसके बाद की 5 सलाई सीधे उल्टे की सलाई में बुननी है कि उल्टी तरफ से उल्टी सलाई और सीधी तरफ से सीधी सलाई इस तरह से हमें 9 सलाई बुननी है जैसे हमने शुरू म बुनी यह हमारी पहली सलाई है पुरा सीधा सीधा बुन लेंगे चार सलाई हमें इसी तरह से पूरी करनी है पहली सलाई आ गई हमारी इस तरह से जैसे हमारी यह दो दो लाइन हमें बनानी है पहली लाइन तो हमारी इसी सलाई में आ गई है अब हम इसकी दूसरी सलाई बुनेंगे यह भी हमें सीधी बुननी है तीसरी और चौथी सलाई भी हमें इसी तरह से बुननी है यह देखिए यह चार सलाई हमने यहां सीधी सीधे की बुन ली उसके बाद हमने पांच सलाई सीधी सलाई में सीधी तरफ से सीधी सलाई और उल्टी तरफ से उल्टी सलाई जैसे हमने यहां बुना उसी तरीके से हमने यहां बुना अब हम इनको इसी तरह से उठाएंगे फंदे जैसे हमने यहां उठाएं लेकिन इस बार हमें यहां बीच से लेने हैं फंदे यह वाले यहां से और यह वाले यहां से जो हमारे 8 फंदे हमने सीधे बुने थे उनके बीच के 2 फं 4 फंद जरहा है जो 3 पंद और तेन फंद नहीं दूर्म धबोनावत जरह में President बुनने के बाद, उसके बाद हम ये वाले फंदे की सीध से, फिर उसी तरीके से हमें फंदे उठाने हैं, यहां से, यह दो फंदे उठाके इधर लेंगे, तीसरा फंदा ये वाला लेंगे इसमें, और तीन फंदो का एक फंदा कर देंगे, अब हमें यहां से, फिर इस वाले पीछे का तीसरा फंदा लेकर यह बुन देने अब हमें बीच में आठ फंदे फिर सीधे बुनने आठ फंदे बुन दिये अब यह यहां से फिर उठाके यह बाखी के फंदे हम यह सीधे बुन देंगे इस तरह से हम इस डिजाइन को रिपीट करते जाएंगे दस दस लाई का डिजाइन है और दस फंदो का डिजाइन है यह देखिए यह बनना शुरू हो गया अब हम फिर से इसमें वही करेंगे कि चार सलाई हमें सीधे-सीधे की बुनेंगे और पांच सलाई, एक सलाई सीधी, एक सलाई उल्टी उस तरह से बुनके और फिर इस बार हमें यहां यह दो फंदे बुनने के बाद इसी तरह से की पंदे में बढ़से इसी तरह से हम देखिए यहां इठाएंगे फिर यह, और इधर इधर उठाएंगे इसी तरह से हम इसको रिपीट करते जाएंगे देखिए ग roofs को पर बभूत ही प्यारा लगेगा उमीद है आपको पसंद आया होगा अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें थैंक यू अगर चैनल सब्सक्राइब करें